दीपावली हिंदुओं का सबसे बड़ा त्यौहार होता है। हिंदुओं के इस त्यौहार में घर की पूरी तरह से सफाई होती है और इस सफाई के दौरान हम उन चीज़ों को निकाल देते हैं जो हमारे काम की नहीं होती। लेकिन इनमें से कई ऐसी चीज़ें हैं जो किसी को नहीं देनी चाहिए। आइए अब आपको बताते हैं कि आखिर वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं जिन्हें नहीं देना चाहिए। नंबर एक, साबुत धनिया। दीपावली की सफाई के दौरान अगर घर में पुराना साबुत धनिया है और आप उसे अलग करना चाहते हैं तो ऐसा कभी न करें। दीपावली के पाँच दिन के त्योहारों के बीच में आप ये धनिया ना घर से बाहर निकालें, ना किसी को दें। अगर हो सके तो आप धनिया को ग्रो करें, उसे उगा लें, ये बहुत शुभ माना जाता है। टूटी चप्पल। Diwali के दिन घर में टूटी चप्पल न रखें, लेकिन इस बात का भी ध्यान रहे कि दीपावली के पाँच दिनों में से किसी भी दिन न तो आप टूटी चप्पल फेंकें, न किसी और को दें। इसके अलावा माँ लक्ष्मी की चरण पादुकाएं दीपावली के पाँच दिन का जो त्यौहार आता है उससे पहले घर के दरवाजे पर लगाएं। दक्षिणावर्ती शंख। अगर आपके घर में दक्षिणावर्ती शंख पड़ा है, वो किसी तरह से खंडित हो चुका है तो उसे जल में प्रभावित न करें। खास करके पाँच दिन के त्यौहार में भूलकर भी इस शंख को घर से न निकालें। पाँच दिन के बाद इसे जल में प्रवाहित भी किया जा सकता है, लेकिन उससे बेहतर होता है कि आप इसे किसी पीपल के नीचे रखाएं या किसी मंदिर के बाहर पेड़ के नीचे रखाएं। गोमती चक्र। माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु दोनों को ही गोमती चक्र पसंद है, इसलिए Diwali के दिन नया गोमती चक्र लाकर पूजा में रखें, लेकिन पुराने गोमती चक्र को न फेंकें। उसे दीपावली के पाँच दिन बाद ही प्रवाहित करें। काली हल्दी। अगर आपके घर में काली हल्दी है तो दीपावली के पाँच दिन में किसी को न दें और न ही उसे घर से बाहर निकाल के रखें। पुरानी झाड़ू। पुरानी झाड़ू दीपावली के पाँच दिनों में घर से नहीं निकालें। पुरानी झाड़ू को सामने से हटा दें, लेकिन उस झाड़ू को भंडार या फिर बेडरूम के बेड के नीचे न रखें। पुरानी क्रॉकरी। दीपावली के पाँच दिनों में पुरानी क्रॉकरी किसी को न दें। लाल और पीले रंग का कपड़ा। दीपावली के पाँच दिनों में लाल और पीले रंग का कपड़ा किसी को नहीं देना चाहिए। अगर कपड़ा पुराना है तो बिल्कुल ही ना दें, क्योंकि ये रंग भगवान विष्णु को प्रिय है। पीली हल्दी से बने गणेश। कोई लक्ष्मी पूजन के दिन पीली हल्दी या पीली हल्दी से बने गणेश जी मांगे तो किसी को न दें। गुलाब का फूल। गुलाब का फूल भी लक्ष्मी पूजा के लिए किसी को नहीं लाकर देना चाहिए, न ही अपने फूलों में से किसी को गुलाब का फूल देना चाहिए। अशोक के पत्ते और वंदनवार। अगर आपके घर आप वंदनवार बना रहे हैं, खासकर वो अशोक के पत्तों का है, तो उस वंदनवार को किसी को नहीं देना चाहिए। आप केवल अपने घर की सजावट करें, किसी और के घर की सजावट का सामान दीपावली के पाँच दिनों में नहीं देना चाहिए। सीताफल और बेर। पूजा में सीताफल का प्रयोग बहुत होता है, साथ ही बेर का प्रयोग भी होता है। और इस दिन आपको बेर और सीताफल न किसी को लाकर देना चाहिए, न ही कोई आपसे मांगे तो उसे अपने घर से ये दोनों चीज़ें देनी चाहिए। इससे आपको नुकसान हो सकता है।
पुराने जूते। दीपावली के पाँच दिनों में न तो पुराने जूते किसी को दें और न ही किसी के पुराने जूते लें। इसके अलावा भी कुछ चीज़ें हैं जिनका ध्यान रखना चाहिए। खासकर दीपावली के पाँच दिनों में घर की रसोई की चीज़ें किसी को न दें। सिलबट्टा, ओखली, चकला, बेलन, तवा, गुजिया और सेव बनाने का सांचा किसी को न दें। दीपावली के दिन दही का जामन और आलू भी किसी को न दें, क्योंकि ये दोनों चीज़ें तंत्र क्रिया में प्रयोग की जाती हैं। दीपावली के पाँच दिन में तुलसी और मनी प्लांट का पौधा या पत्ता भी किसी को न दें। अगर आप इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो पाँच दिन के दीपावली के त्यौहार में आप मालामाल हो जाएँगे।